नमस्कार विद्या तिमित्र हो, मैठ्स क्लास्रूम मदे आपना सर्वान से महनप प्रवक स्वागद, मिडी जे वाग, स्री वसंत्राव जयवंत्राव दिश्मुख हैश्कुल कोलापूर, आज आपन 9th मैठ्स 2 मदे थर्ड चाप्टर, ट्रेंगल्स कंटिन्यू करीता होत, अच्छय वीडियो मदे प्रक्टिस्ट 3.3 जा अंतरगत मेडेन अफ ट्रेंगल, इन राइट अंगल्स ट्रेंगल्स, या विश्य आधिक महिती जनुन गेना रहोत, तो, लेट्स गेट स्टाइब Okay Students, Median of a Triangle काशला मनाइचा जा या पुदू या पन शिकलेल है, पुन एक दार इकाल को मिल गेवे, A segment joining a vertex and the midpoint of opposite side, that is mean the side opposite to it, is called as the median of a triangle एका या ट्रेंगल्सा वर्टेंग्स आनि तच्छा आपोजिट सा मिडपोईट या जोडना राजो segment असतो, जला आपन मेडियन असमनतो that is means in triangle ABC, if D is the midpoint of side BC, then we say that segment AD is the median of triangle ABC मन्जेच सीजी segment AD है, तिया triangle मेडियन असल, या चाथ ही median, या वर्टेंग्स मदूना लिए या पत्दतिन आपन आसमनोशक्तो, सपोज E is the midpoint of side AC, side AC चाजर E हा midpoint असल, आपन हा E point आपन B वर्टेंग्स जर आपन जोइन के लिए, mode Rad Matrix and midpoint of opposite side, then it also median. B हा जो segment है, तिया सुधा median है, याच पत्दतिन आपन C हा VotEx, औन TACbuilt अपन मैडियन F is midpoint of the side AB then we say F is the median कुंत्याही ट्राइंगल मदे सग्या एंगल बैसेक्टर, पर्पेंडिकुलर बैसेक्टर, अल्टिट्यूड क्योंवां मेडियन हे एकाच पॉइंट मदे इंटरसेक्ट होतात मनजे इसते एक कॉन्करंट असतत सेम यह इता अपना समनों शोकतो है धी मेडियन AD, मेडियन B, and मेडियन CF, all the medians इंटरसेक्ट at a single point, that means they are concurrent अनि मेडियन जया ठिकानी इंटरसेक्ट होतात, त्या पॉइंटल अपन सेंटरोइड असमन्तो, जी यह लिटर ना इंडिकेट के लिए जाता that is means the point at which all the medians इंटरसेक्ट are known as the centroid of the triangle अनि यह centroid चा बप्तित अपना अशी प्रोपोटी शिकलो है कि यह centroid चा टिकानी त्या medians चे 2 is to 1 यह proportion मदे डिवाइड होता that is means centroid divides the median in the ratio 2 is to 1 मझे सपोज ही AD ही जी median है त्याचा जर विचार केला तर यह G point मुळँ AG is to GD हाजो रेशो होतो तो मझे 2 is to 1 होतो मझे दोन भाग हे वर्टेक्स कर असता है मझे यह सेग्मेंट चे जर इक्वल तीन पार्ट के लिए तो दोन पार्ट हे वर्टेक्स कर मझे AG हाँ दोन पार्टा सहील और GD हाँ एक पार्टा सहील सेम वे आपन मनु शुकतो BG is to GE that is means 2 is to 1 and CG is to GE that is means 2 is to 1 मंझे CG प्रापर्टी आपन शिकले होले ती पुना एकदा रिकॉल कुरून गया the point of concurrence of the medians of a triangle that is means the centroid divides each median in the ratio 2 is to 1 ही जी centroid शी प्रापर्टी आहे ती सग्या प्रकाल चा ट्रांगल मदे अपलाय होतो या श्वाय राइट आंगल ट्रांगल मदे एक additional property होते है जो थेलम आपले आला पायचा है कि property name की काया लक्षाद गया suppose right angle ट्रांगल असेल और हाइपोटेनियस वर जर एकादी median असेल suppose this is right angle triangle ABC जा मदे AC हाइपोटेनियस है आशाव रिजल D हाप point side AC मझे इस हाइपोटेनियस असेल तर BD आपन median मंतो यावड़ी एक additional property आशी संगते कि हीजी length असे BD हीजी length है median जी ती हाप असे हाइपोटेनियस चा that is means AC चा मझे हाँ theorem काई संगते पहा in right angle triangle the length of the median on the hypotenuse is half of the hypotenuse मझे हाइपोटेनियस वर जी median आपन ड्राउन के लिले असे ते हाइपोटेनियस चा हाप असे मझे आचा proof चा है ते अपला पुस्तका मदे देले लाए ते आपन पट-पट सम्जाओन ग्यू मझे हाँ प्रूफ कराई चा सेल तर अपने ले शरुवा ते ला गिवन पार्ट लहला अब गिवन पार्ट मधे अपने यवडाच पार्ट माईता है कि हा राइट अंगल ट्रांगल आए श्वाई बीडी ही median है आपने तर दोन ट्रांगल एक मेका ना कॉंगरन डाखो तो यह पुरी वीच आपने वीडियो मदे पार्ट आपने अपने बीडियो मदे प्रूफ कराई चा सेल तर अपने अश्या पद्यतने कंस्ट्रक्शन करावी लगते ता एक्चुली कंस्ट्रक्शन आशिज का के लि अच्छा अधरे जे काई इक्वल साइट सास्ता तो मंजे इस कर्रस्पोंडिंग साइट सेक्वल दाकूं तेचा अधरे अपने हाप पार्ट होगे दे अपुश अपने शुरुवाती लह को करें आपन हाजो सेग्मेंट बीडिया तो असाँ पूड़ा प्रेडियोस करें जवड़ा सेग्मेंट बीडिया है ते उड़ा पूड़ा हाँ सेग्मेंट बीडियोस केला आनी हाँ जो सेग्मेंट है मंजे हाँ इपॉइंट वाडलान अंतर जवड़ा बीडियोस केला आनी इसी फक्त ज्वाइन केला यहां पद्धत नहीं कंस्ट्रक्शन केली आता यह आपला पुस्त्रक्शन सा उप्योग तुम्हाला प्रूफ मदे लग्षा तील मगे जे गिवन आहे टू प्रूवाय अनी कंस्ट्रक्शन आहे तिया अपला पुस्त्रक्शन मदे दिलेल है मी फक्तित पड़ दाको दे पहा अपला हाँ थेरम काई संगतो है इन राइट अंग इन रे बीडी बीडी मंझे इस बीडी हा एक्स्टेंड के लिए नंतर फुडा अशा पद्धती न इई पॉइंट गेतला है जे बी नंतर दी त्या नंतर ये बीडी यह कोलिनियर दीलेले पॉइंट्स फक्त ही घेत अस्तान आपन इकुटे ये गेतलेल नहीं है बीडी इस कंडिशन उसार इपॉइंट गेतला है मंझे ही एक अपलेला पेर मेला लेले कॉंगरेंट साइड आनि हाजो इसी सेग्मेंट होता तो आपन ज्वाइन करून गेतलेला है आता याचा जे प्रूफ आहे ते नेक्स्ट पेज वर ही फिगर फक्त गेतले है आनि आपन प्रूफ मांड तस्ता ना थोड़ा सा विचार केला कि वहां फिगर अबज़ेर केली ते तुम्छा लक्षा तील कि हाजो बीडी सेग्मेंट है जी मेडी एन है जी अपलेला एसी चेहाँ प्रूव कराई छे परन्तु ही बीडी ही जी लेंता है ती अपले आ कंस्ट्रक्शन मों अपना आत्ता आसा महनू शक्त है कि ही बीडी चाहाप है करन जवड़ा बीडी है ते वड़ाज डी आपन फुड़ा कंस्ट्रक्ट केलेले याचा चार्थ बीडी हाजर बीडी चाहाप आसेल आनि आपल याला BDH, AC चाहा प्रूव करेचा है। परूंतु आत्ता figure मोरून आपना सांगुश अकतो की BDH, BE चाहा पहे। कारंथी construction है, याता चार्थ BE चाहा पहे, जे अपन आला AC चाहा प्रूव करेचा है, मनजे अच B, A नी AC चाहा अपना कोंग्रन्ट प्रूव किला तर ते आपन लगे सांगुशक्तों मुन थोड़ी शी मी फिगर सेपरेट कार लेले याए इता आपन आशा पद्धती न दोन ट्राइंगल बगुया हाँ ट्राइंगल ABC जो इथा पहले अंदा अगेत लेला आणि हाँ ट्राइंगल ECB जो इथा मि तुसरे अंदा गेत लेला है इथा ज़र आपन AC ला B पॉंगरन्ट प्रूव कराईचा सेल मंजेच या side ला ज़र ही side कॉंगरन्ट प्रूव कराईचा सेल तर हे दोन ट्राइंगल एक में खान शी कॉमन दिश्थे मज़े BC ला BC ही साइड कॉमन दिश्थे जी आपन फर्स्ट पेर मुनू शक्तो या वित्रिक तो कॉंती ही साइड अत्ता सद्धे इतो सपष्ट दिशत नाई मात्र हे दोन ट्रेंगल सोड़ूंज चोटे-चोटे हे दोन ट्रेंगल पाहिले यह दोन ट्रेंगल पाहिले तर अपन ते कॉंगरन प्रूव करू शक्तो बिकास AD is equal to CD करन D midpoint देलेल होता यह सी चा सेम वे BD is equal to ED करन अपनी construction के लेले आनि या एंगल ला इतला अंगल यह अंगल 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 कॉंगरन अंगल EDC because of these are vertically opposite angles मंजे हे side angles, side test नुसार, हे triangle congruent आपन प्रूव करूँ शक्तो परूंतो आपले आले हे triangle प्रूव करे ज़े या ट्रेंगल कॉंगरन दाखाव लेन अंतर, त्याचे corresponding pairs चा वापर करून आपन इथा pairs गिऊ शक्तो मंजे आपन काई महनु शक्तो पहा, सपोज हे दोन triangle या वरी congruent होती है, त्या वरी इतली AB side ही, EC ला congruent असेल, because of corresponding side सोब congruent triangles मं त्याचा वापर आपन इथा करू शक्तो सेम वे इतला angle ला हा, इतला angle congruent हुँ शक्तो, because of corresponding angles of congruent triangles मं त्याचा आधार गिऊ उन अपन इथा इतर pair कोण कोंते गिऊ शक्तो है, त्याचा नंतर विचार कुरिया मंज़े इतला शरुवाती राशी गोष्ट लक्षाद गया, कि अपलेल शरुवाती रही छोटे दोन triangle जया है, त्याचा आधार याचे उदलेले किमान दोन पार्ट गिऊ, करन हे दोन triangle जया किमान तीन पेल मिड़ायला पाहिचे शरुवाती सा टपा मुनून, अपने जया चोटे दोन triangle है, त्या कॉंगरिन दाखोन गिऊ या, मंज़े चीते प्रूफ ली तसता ना, शरुवाती राट या त्या दोन triangle पासुन आपन सुरुवात करतो है, इन triangle A, D, B and triangle A, C, D, E, या पद्धती न आपन सांगेला हुआ, या मदे जो यवड़ा A, D segment है, त्यवड़ा C, D है, मंज़े इता side हत्वा segment आसा महनू शक्तो, segment A, D जो है, तो congruent है, segment CD ला, because है अपनला question में दे सांगेत लेला है, हाइपोटेने सोल ची मेड़ी है नहीं मंज़े ज़ी मिड़पोइंट है, सेम वे अपन महनू शक्तो, segment जो BD आ है, तो congruent है, segment ED ला, करन BD आनी ED है अपन equal है अपन construction के लिए, एक गिवन पार्ट चाला एक construction जालो, यहां एंगल ला, हां एंगल कॉंगरंट होतो, that is means angle ADB, हां एंगल कॉंगरंट हुई, एंगल C, D, E, because these angles are vertically opposite angles, मझे जे वां triangle चे तीन pairs congruent होता, तेचा जे components आसता, तेचा तीन pairs congruent होता, तेचा तीन pairs congruent होता, तेचा आपन महनू शक्तो, के हां जो triangle ADB है, तो congruent असे ल, triangle C, D, E, ला, इता जे आपन टेस्ट वाप लिए, ती side angles, side test, या test में सार हे triangle congruent होता, तेचा वापन कुठा करनार, एक दा का triangle congruent होता, तेचा रिमेनिंग पेस जासता, side चानी को angles चे तेचा तेचा चारत या triangle मझे ली AB side, आनी याला EC ला congruent होता, मुन आपन मनुश्यक्तो, therefore, segment अथवा side मना, segment AB हा congruent होता, segment EC ला, because of the corresponding sides of congruent triangles, suppose अपन एक नंबल दिऊजी अपन फुठे पेर वापड़ना, मन्जे चात्ता, आपन AB ला EC equal लाखोला जो एक नंबल दिला, मन्जे या दोन triangle साथी दोन पेर तयाल सेले, अजुन आपन विचार केला, तो आसा मनुश्यक्तो, कि इता हाँ जो B90 है, त्या पद्धतिन C90 होनाया, परूंत B हाँ संपूर्ण ट्राइंगल ADB में देन आई है, मन्जे आपन आसा मनुश्यक्तो, कि या अंगल हाँ अंगल congruent will, मन्जे च अंगल BAD हो है, या अंगल BAD, congruent angle या BAD ला, हाँ ECD, या पद्धतिन आपन संपूर्ण शोक्तो, ECD, because of these are corresponding angles of congruent triangle, मता याचा उपयोग काय हुई, एक्चुली है अंगल इथा तशे नाई चायत, परूंत याचा आपन आसा उपयोग करू शोक्तो, जिवाँ दोन lines intersect parallel असतील और ही intersect होत असेल तर अपन आसा मंतो कि है angle congruent असात, मन्झे हे line parallel असतील तर है congruent असात, याचाए अpp elder あपनपना faut असा मंतो, जो जर है angle congruentust रसे या line paradox parallel असता, मन्झे हे दोन angles are alternate angles, बकाने आपने पने वीचार केला, that meansist bad line A B and line A C, इफ AC is the transversal and if these two angles are congruent then we say that AB parallel to EC ज़े alternate angle चा test नुसार आपन या ज़े वर्टिकल दोन लाइन साथ त्या आपन पैरलल लाइत महनु शोक्तो दैर पुरी तो पुर्चा step ला लितो है line G ABSL जी parallel हुईल line EC ला ही step लक्षा ते देखा पहा या angle ला हा angle congruent है मंजे च्या वर्टिकल चा दोन लाइन साथ त्या parallel होतील because of alternate angle test माता याचा उप्योग अपले लासा भील जर या दोन उभ्या line parallel असतील तर हा संपूर्ण angle अने हा संपूर्ण angle ही interior angles होतील जबाग पैरलल लाइन सासता त्यमा ते चीं इंटेरर जी अंगल असता त्या supplementary असता त्या supplementary असता त्या supplementary असता त्या दिज में सापनीत महनुशक्त हो देर्फोर angle ABC प्लस angle ECB या दोगांची जी सम असेल ती 180 degree असेल because of these angles are interior angles महें interior angle असेल आमड़ हे 180 होनार परूं तो ABC angle अपलाला 90 दिलेल है प्लस angle ECB या दोगांची सम जी होईल ती 180 होईल मंझे जी angle ECB सुद्धा जो होईल तो 180 माइनस 90 मंझे 90 degree चा होईल मंझे B90 होता त्या चावन आपन C संपूर्ण सुद्धा 90 पूरू केला मंझे आशा प्रकार आपन या दोन triangle मादे थोड़ सो लक्ष दैचा है ही जी figure 2nd में तो ड्रा के लिले है तो तुम्हारा लक्षा ते भी मुनून के लिले है परीक्ष मेंदे काडने चाव शकता नहीं है आता आपन या दोन triangle सा जर विचार केला तो या दोन triangle कॉंगरंट हूँ शकता मंजेज 30 स्टेप आपनी तो थोड़ी से मांड़ू या नाउ इन triangle A, B, C and triangle E, C, B या दोन triangle मादे A, B side ला E, C side कॉंगरंट आए मंजेज segment A, B ज़ा है तो कॉंगरंट आए segment E, C ला because आपन ते एक नंबर ला पुरू के लिए ला यहला कारन from 1 मनू या बी एंगल ला C एंगल कॉंगरंट है एंगल B हाँ सुट्टा एंगल है कि वा आपन तीन अक्षिरीजर नाव देना रशाद आपन मनू या एंगल A, B, C कॉंगरंट एंगल E, C, B each 90 डिगरी करने ही दोनी एंगल नववा दाउश है चाहत क्यों हाँ ही तो नववा दाउश मिलवला ही तो दोन नंबर दिया ही तो फुड़ा फ्रॉम टू मनू शुक्त आपन और ही जी साइड B, C है मन्जेज जो सेग्मेंट B, C है तो कॉमन है दोनी ट्रेंगल मदे तो सेग्मेंट B, C, कॉंग्रन सेग्मेंट B, C दिस इस कॉमन साइड हाँ थोड़ा सा भाग इत्तो मी फास्ट निहेत लेला है लक्षा तो दो का पहा मन्जे जो दोन ट्रेंगल पहाता तुम्ही ट्रेंगल A, B, C and ट्रेंगल E, C, B यह चामदे हा तीन पहाँ शाल्या मन्जे आता ही दोन ट्रेंगल कॉंग्रन होतील बिकशा ओप साइड अगल साइड टेस्ट देरफ़ आपन मन्णू शक्तो हाँ ट्रेंगल A, B, C कॉंग्रन होतो ट्रेंगल E, C, B ला बिकशा ओप साइड एंगल साइड टेस्ट बाता यह चाउपयोग आपन कुट खाणा रहोत जर हे ट्रेंगल कॉंग्रन टास्तील तरेंगल ट्रेंगल कॉंग्रन होतील मन्जे लाइच ही A, C साइड आणी B साइड गॉंग्रन ट्रेंगल मनुन आपन मनाईचा है therefore segment AC congruent segment B because of the corresponding sides of congruent triangle मन्जे जात्ता आपन AC यहनी B हाई equal दाखोला पर उन तो आपन फुड़ा मनुश्यक्त है मैं थोड़ा से इताच याच पेज़ वर गेतो है last step इताली तो है but आपन आसा मनुश्यक्त है कि हाँ जो बिड़ी आ है तो हाँ पाए B.E. चा मुझे हाँ बिड़ी संपूल्ड B.E. चा हाँ पाए करन ही आपन construction के लिए पर उन तो B.E. लाच अत्ता आपन AC यहाँ सही मनुश्यक्त है that is means मन्त है बिड़ी जो असेल तो AC चा हाँ पासेल जे आपले प्रूव हून जे मन्जे तो काई के लपा हा हाँ AC सेग्मेंट आनि हाँ B.E. सेग्मेंट हे कौंगरंड दाको ले मन्जेज तेचा फुड़ा अपना सही तो मनुश्यक्त हो कि जर बिड़ी हाँ B.E. चा हाँ पासेल मन्जेज B.E. एनि AC एक हाँ B.E. चा हाँ मन्जेज तो AC चा हाँ आए मनुन यहाँ दोन स्टेप आपन शेउटी लाएचा तर या पद्धती तेचे जे प्रूफ आए ते अपला पुष्टगा मादे फक्ता स्टेप दिलेले मन्जे शुर्वा तेला तोमाला संगीत लिले कि हे ट्रेंगल कॉंगरेंट दाखवा ते आनंतर हे ट्रेंगल कॉंगरेंट दाखवा ते कशा पद्धती न दाखवाए चे ते थोड़ी से समझाऊंग्या आता याओ राधारी प्रैक्टिस सेट में देजी उधारने ती पहुया फर्स्ट क्वेस्चन काया पहा दी लेंथ ओफ हाइपोटेनियेस ओफ राइट अंगल ट्रेंगल इस फिफ्टीन हाइपोटेनियेस ची जी लेंथ ती फिफ्टीन दिलेले अपले इता ट्रेंगल ची लेंथ देलेले अद ता अपन धेरम पाहिला मंजे जी प्रोपल्टि पाहिले त्या नुसाल तो थेरम शुरुवातेला लिहुए इन राइट अंगल ट्रेंगल the length of the median is half of the length of its median sorry of its hypotenuse hypotenuse चा हाप ही median ची length असते ही property आपन शिकले लाए ते आमला आपन इतम होनु या therefore length of median which is equal to 1 half into hypotenuse पर्ण तो आमाला hypotenuse ची length 15 दिले लाए that is means 1 half into 15 that is means 7.5 unit या पद्धति नहे एक ते दोन मार्का साटी उधारना सेल तर आपन मांडू सकतो जर अपन या चाए वो जी triangle एकादा अखून ती तो triangle ABC संगीतला जा मदे AC hypotenuse है आणि त्या मदे median construct के लिए तो सुरुवा तिला अपन लेट मनू त्या figure सो जे काई वरनना नहेतिये करवानी त्या पद्धतिन सुधा सुद्धा सुदूश यपतो त्या सटी थोड़ा सा next question पहुया इन triangle PQR angle Q is equal to 90 degree PQ is equal to 12 QR is equal to 5 and QS is the median find the length of QS अपने याले इता right angle triangle संगीत लेले जो PQR है त्या सटी आपन इता सुरुवा तिला जर फिगर तेनी दिली नसेले आपन ती फिगर construct कारेले पाज़े इता Q90 है त्या में इता में Q नाओ देता है सपोज इस triangle PQR जा में दे Q हा 90 degree है PQ ची लेंद आइती 12 आए QR ची लेंद जी आइती 5 आए या शुवा अपने ला से सांगीत ले कि QS ही median है QS ही median है याचार ते Q point person opposite side चा जो midpoint है सपोज हा QS मन्जेज S हा midpoint दे लेला है PR चा या QS लेंद ची लेंद अपलेला है विचार देले अपन आत्ता जो थेरम पहिला त्यान उसार ही QS ची लेंद असे त्या हाइपोटेनियस चाहाँ पसे मन्जेज PR चाहाँ पसना रहे परंतो अमाल इता PR देलेल ना है मन्जे तो सुर्वा तिला फाइंड आट कुरिया जाचा हाप क्यों है मन्जे से मेडियान ची लेंद असे मुझे हे एक्जाम्पल सौल करते तस्ताना सुर्वा तिला आपन मनुए इन ट्रेंगल क्यों आँ डारिक्ट मनतो है पाइथागोरस थेरम पाइथागोरस थेरम नुचार आपन मनुष्यक्तो PR स्क्वेर विच इएक्वल टू PQ स्क्वेर प्लस QR स्क्वेर आमला PQ आनि QR ची वैलिव दिलेले PQ is equal to 12 12 square plus QR is equal to 5 5 square square of 12 144 हुई plus square of 5 that means 25 हुई मन्जे इस फूर जर आपने स्वाल्व करत गेलो तर PR स्क्वेर ची वैलिव 5 प्लस 4 9 4 प्लस 2 6 and 1 परंतु 169 हा 13 चा स्क्वेर है that is means taking square root on both sides we get PR is equal to 13 unit या पद्दती न या राइट अंगल ट्राइंगल में दे हाज वो हाइपोटीनियस PR है जर ची फैलिव आपन 13 unit find out के लिए मतार नाव मनुश्यक्तो मन्जे मगाचा जी वाक्ये थे पुना लिवया नाव इन राइट अंगल ट्राइंगल दी लेंथ अव हाइपोटीनियस श्डरी दी लेंथ अंगल ट्राइंगल आपनीयस इस हाप अब दी हाइपोटीनियस याचा चार तीही क्योग्ये स्मेडियन है तीहाप सिल हाइपोटीनियस चा मन्जे प्यार चा पर उन्तु PR जो अपने ला 13 मेला लेला है तो जर इतली ला तो 13 सहाब that is means 6.5 unit ही त्या QS ची लेंद आसे उन्हों आपन शेवटी तो मुनों चोक्तो therefore the length of QS which is equal to 6.5 unit जे काई किले पाहा hypotenuse वर चीजी median असते तेची लेंद आपने ला महीत है पर उन्तु हाइपोडीनेस महीत नहों ताम उन्हों सुरुवा तिला पाइथागरस थेरम आपर ला त्या नुसार P.A.L.C value find out के लिए आनि नंतर आपने ला हाजो थेरम महीत है त्या नंतर त्या ची value find out के लिए यान नंतर next question काई पाहुया इन फिगर, point G is the point of the concurrence of the medians of triangle PQR या triangle PQR चे जी medians है त्याचा point of concurrence G है मन्जे इस तो centroid है that means T is the midpoint of segment और side QR same way इथा point दिलेले नहीं है त्या पेक्षित नसल उत्तर शोद न त्या पद्दे तिना हाँ midpoint है या side सा same way या side सा हाँ midpoint है या इस वह पुड़ा प्लेल आसा संगीत ले इप G T is equal to 2.5 G T है distance 2.5 unit है then find the length of PG and PT PG and PT ही दोन distance स्विचाद लेले अत्ता अपन हा right-angle triangle चा hypotenuse वल सा median कसा है ते पहिले त्या पुर्भी आप रेदिकॉल मदे आसा पहिलेले होता कि कोंध्याई triangle मदे जो centroid असतो that is means the point of concurrence of the medians that point divides the median in the ratio 2 is to 1 मंजे 2 is to 1 या proportion मदे हाँ जो centroid है तो त्या medians ना divide करता सतो ये जो दोन पाल्ट असता त्यों होल्टेक्स करता सता तान हाँ एक पाल्ट असतो तो side करता सतो मंजे PT या segment चा कि महाँ या median सेजर आपने विचार केला थोड़ोसी segment मुद्धाम separate करता है जयोड़े आपन ही PT median विचार अदखेतो है त्यावड़े या जी या centroid मूल ये चे 2 is to 1 या पद्धतिन डिवाइड होता मंजे दोन भाग इकड़ होता या पद्धतिन अच्छी विभाग नियोदा मामाल इता ही जी टी डिस्टन्स है ते 2.5 दिलेला है या चार ते याचा ट्वाइस पीजी डिस्टन्स असे मंजे ही डिस्टन्स 5 इनीट असेल अनि टोटल डिस्टन्स दर विचार ले तर 5 प्लस 2.5 मंजे 7.5 असेल मामाला तेज विचार लेला है पीजी किती असेल किवह पीटी किती असेल फक्त त्याच्छो प्रेजेंटेशन करते तसनाना कशा पद्धतिन कराव लागेल पहा अपन सुर्वाती लीतल हुया इन ट्राइंगल पीक्यू आर पॉइंट जी इस दे सेंट्वाइड पॉइंट जी हापन सेंट्वाइड लीला है याचा साल ता बाक्की सग्रेट है मेडियन है याचा ते साल तो बट सेंट्वाइड डिवाइड दी मेडियन इन दी रेशो 2 इस 2 वन मंजे सेंट्वाइड है मेडियन ला 2 is to 1 या प्रपोर्शन मादे डिवाइड कलता या चा चार्थ हाजो पीज एसल देरफोर पीजी जर अपने ला फाइंड आउट करेच असल तक पीजी हे दोन पाइट अन जीटी हाँ आए अपने इतास महनुष्यक्तो देरफोर पीजी इस टू जीटी इस इक्वल तू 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 इस टू वन देरफोर पीजी जो आए तो ट्वाइस असल जीटी चा परूंतो जो जीटी आमाला दिला है तो 2.5 आए जाब पद्धति ना था पीजी काड़ा मांग पीजी महीता है जीटी महीता है देरफोर फाइनली लिए देरफोर पीजी इस इक्वल टू पीजी प्लस जीटी बिकाज ओप पीजी डैस जी डैस टी कदी ही सेग्मेंट ची एडिशन के वहां सब्ट्रेक्शन करता स्ता ना ते पॉइंट को लिनियर आए ते कारण नहीमी दैचा मात आपलेला पीजी फाइ उनिट मिला लेला है जीटी 2.5 अल्लेडी दिलेला हुता मंझे ची या दोगांची जर एडिशन केली तर 7.5 उनिट या पद्धती न पीटी जो आहे मंझे इस तीजी मेडियन है ते ची लें ती मिलेल तर अशा पद्धती न आपन या वीडियो म जास्ती जास्ती विद्धय देंच अपने न शेर करा अनी चैनल सब्सक्राइब करा चा रहला हसेल तर अटवनी न सब्सक्राइब करा थैंक यू